Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck 222। मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो व्यूअर्स, इस रीडिंग में ये देख रही हूँ आप जिस किसी भी पर्सन के साथ डील कर रहे हैं, चाहे आप इनके साथ अब ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पर आकर क्यों ना खड़े हो गए हों, लेकिन उस दौरान इस पर्सन की डीप फीलिंग्स अब आपको लेकर क्या चल रही हैं, डीप इनसाइड ये पर्सन आपको किस तरह के इंसान के तौर पर देख रहे हैं, क्या कुछ महसूस कर रहे हैं, इस चीज़ को व्यूअर्स मैं इस, आज इस रीडिंग में कवर कर रही हूँ। लेकिन उससे पहले व्यूअर्स, अगर आप पहली बार मुझसे इस रीडिंग के माध्यम से जुड़े हैं, जुड़ रहे हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस नहीं करा तो जल्दी से जाकर व्यूअर्स सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मैं जब भी आपके लिए नई रीडिंग लेकर आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर से पहुँचे। बैक टू द रीडिंग, आपको ध्यान रखना है कि आप रीडिंग के दौरान मैक्सिमम फोकस अपना अपने पार्टनर के ऊपर बनाए रखेंगे। हो सके तो उनका और अपना नाम आप मन ही मन में 3 से लेकर 5 बार ज़रूर से लेंगे। ये एक कलेक्टिव और एक जनरल रीडिंग होगी, इस चीज़ का ध्यान रखकर ही आपको इस रीडिंग को देखना होगा। यानी कि ज़बरदस्ती अपने आप को हर बात में फिट नहीं करना। अगर हर बात में अपने आप को फिट करना ही है तो उसके लिए आपको पर्सनल रीडिंग बुक करानी होगी, जिसका नंबर मैं आपको स्क्रीन पर नीचे मेंशन कर दूंगी, ठीक है। या आपको अगर अपनी प्राइवेसी चाहिए तो उसके लिए आप पर्सनल रीडिंग ले सकते हैं। टाइमलेस रीडिंग है, जब भी आपके सामने आएगी आप बेझिझक होकर इसको देख सकेंगे। तो चलिए जी शुरुआत कर लेते हैं, देख लेते हैं भाई आपके पर्सन की करंट डीप फीलिंग्स आपको लेकर क्या बनी हुई है। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए मेरे व्यूअर्स के पर्सन की करंट डीप फीलिंग्स व्यूअर्स को लेकर, व्यूअर्स से जुड़े हुए कनेक्शन को लेकर क्या बनी हुई है। स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए, बताइए। नाइट, फूल, दो हैं बैगर, थीफ एंड मीडिएटर। देखिएगा व्यूअर्स, बेसिकली आप जिस पर्सन को ध्यान में रखकर ये रीडिंग देख रहे हैं ना, एक पॉइंट पर आकर आप इस इंसान की सोच में, इस इंसान के नज़रिए के बेस पर एकदम सीधे इंसान थे। उस तरह के इंसान आप बन गए थे जो कहीं ना कहीं इस रिश्ते में बने रहने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है। इस रिश्ते के लिए अगर उसे भीख मांगनी पड़ती है, बेगर बनना पड़ता है, इन पर डिपेंड होकर रहना पड़ता है, तो वो भी तैयार हो। तो ये पर्सन एक वक्त पे इतना ज़रूर से जान गए थे, मान रहे थे इस चीज़ को कि हाँ, आप कहीं ना कहीं बहुत सीधे हो। इसी सीधेपन की वजह से तो आप इस इंसान के थ्रू जो भी आपकी परीक्षा ली गई, आप उसमें हर बार कामयाब हुए, आपको हर बार उसमें सफलता मिली।
उस अग्नि परीक्षा में जब भी इस इंसान ने आपको कहीं न कहीं होकर गुज़ारना चाहा ना, तब-तब आपने यहाँ पर प्रूफ करा कि आप इनको लेकर कितने लॉयल हो, कितना प्यार करते हो, इनको लेकर कितने डिवोटेड हो या कहीं न कहीं इनको लेकर आप कितना ज़्यादा आप डिपेंड हो गए हो। एक डिपेंडेंसी इमोशनल वे में आपके अंदर एग्ज़िस्ट हो चुकी है। ये चीज़ें आपके पर्सन को कहीं न कहीं इतनी श्योरिटी दिला गई कि अगर अब ये आपके साथ के रिश्ते में किसी तरह का रिस्क लेते हैं या किसी तरह से आपको दगा कर देते हैं, आपकी ज़िंदगी से जाते हैं, तो कोई भी मतलब कन्फ्यूज़न नहीं है कि आप इनका इंतज़ार नहीं करोगे या आप इनके इंतज़ार के चलते किसी और रिश्ते में जंप नहीं करोगे। इस चीज़ की श्योरिटी इस इंसान को भली-भाँति हो गई थी। मतलब ये पर्सन जान गए थे आप इस प्यार में कितना ज़्यादा डूब चुके हो इनके प्यार में। और इसी रीज़न के चलते मुझे ये पॉसिबिलिटीज़ दिख रही है कि एक रिस्क इस इंसान के थ्रू लिया गया और उस रिस्क को लेते हुए इस इंसान के मन में ज़रा-सा सा भी डर नहीं था कि ये अगर ये रिस्क लेते हैं तो पीछे आप इन्हें मिलोगे या नहीं मिलोगे, ज़रा-सा सा भी डर इनके दिल में नहीं था। इसीलिए यहाँ पर ये चांसेस बन रहे हैं कि ये पर्सन आपकी ज़िंदगी से दबे पाँव, आपका दिल चुरा कर, आपकी फीलिंग्स चुरा कर, आप पर पूरी तरह से कंट्रोल करके या आपको अपने ऊपर पूरी तरह से डिपेंड करके ये पर्सन आपकी ज़िंदगी से गए हैं। फिर जाते वक़्त अगर इन्हें आपसे पैसा लेना पड़ रहा था या कुछ भी ये जाते वक़्त आपसे लेके गए, तो भी इनके मन में ज़रा-सा सा भी डर नहीं था। हाँ, यहाँ पर ये पॉसिबिलिटीज़ है कि जाते वक़्त मेरे कुछ व्यूअर्स के केस में इस इंसान ने थोड़ा-सा आपको रो-धोकर दिखाया हो, परेशान होकर दिखाया हो कि ये भी जाना नहीं चाहते हैं लेकिन मजबूरी है। क्योंकि इन्हें पता था कि आप इनके इमोशंस में, इनकी बातों में इस लेवल पर डूब गए हो, डुबकी मार चुके हो, जिसके चलते आप उन इनके दिखाए गए इमोशंस पर भरोसा कर लोगे। फिर उसके पीछे कितना सच है, कितना झूठ है, आप उसकी तह तक भी नहीं जाओगे। तो अल्टीमेटली देखो व्यूअर्स, यहाँ पर आपके पर्सन आपकी ज़िंदगी से कोई गलत इंटेंशंस लेकर तो गए हैं या इतना ज़्यादा आपके दिल में अपने लिए फीलिंग्स भर के तो गए एक पॉइंट पर आकर कि आप कहीं न कहीं परेशान हो, तकलीफ में हो, दर्द में हो, लेकिन स्टिल आप यहाँ पर बजाय अपने ऊपर काम करने के, बजाय यहाँ पर इस इंसान को साइड में रखकर अपने स्ट्रेंथ को बिल्ड करने के, अपने आप को हील करने के, लगे पड़े हो इस इंसान को मैनिफेस्ट करने में, लगे पड़े हो इस इंसान को टेक्स्ट या मैसेज करने में, लगे पड़े हो इस इंसान को चेज़ करने में।
तो मेरे कुछ व्यूअर्स इस फेज से कुछ परसेंटेज बाहर आ गए हैं, लेकिन कुछ व्यूअर्स अभी भी उस फेज में हैं जिन जिस फेज के बारे में मैंने अभी आपसे बात करी है, ठीक है। और उस फेज में रहने के चलते आप यहाँ पर कहीं ना कहीं इमोशनली वे में इतने कमज़ोर पड़ गए हो, पड़ चुके हो कि आप अपने आप से अपने दिमाग को ये प्रिपेयर कर रहे हो कि भाई मैं किसी भी तरह से नेगोशिएट कर लूँगी या कर लूँगा। अब बजाय ये समझने के कि भाई उस इंसान ने मुझे अच्छे तरीके से जान लिया, पढ़ लिया, समझ लिया कि मैं एकदम खुली किताब हूँ, कोई राज नहीं है मेरे अंदर, मैंने कुछ नहीं छुपाया। तो बजाय ये सब चीज़ें जानने के, इसकी तह तक जानने के, इस पर आर्ग्यूमेंट करने के, आप यहाँ पर लगे पड़े हो अपने इमोशंस को नेगोशिएशन के वे में लेकर जाने में। तो डीप इनसाइड इस पर्सन को ये चीज़ें फील हो रही है कि हाँ, अभी भी अगर ये किसी भी तरह का आपकी तरफ ऑफर रखते हैं ना नेगोशिएशन का, तो आप मान जाओगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आप उतने सीधे हो या इनके प्यार में इस लेवल तक आप गिर चुके हो, ठीक है। चाहे इस इंसान को आपसे किसी भी तरह का बेनिफिट हो रहा हो, पर्सनली, प्रोफेशनली, किसी भी तरह से इन्हें आपसे फायदा क्यों ना मिल रहा हो, लेकिन हाँ, मिल ज़रूर से रहा है। आपने वो एक गुरुजी का वो आजकल उस पे शॉर्ट्स भी बहुत बन रहे हैं कि कोई आपसे बोले कि भाई मैं तुमसे प्यार करता हूँ, आई लव you कहता है कोई आपसे, अरे भाई क्यों करेगा वो आपसे प्यार? क्योंकि कुछ तो फायदा है, कुछ तो उसने आप में देखा, समझा, जाना। तो वैसी ही स्थिति मुझे आप में से मेरे कुछ व्यूअर्स के केस में बनती हुई दिख रही है और कुछ व्यूअर्स इस स्थिति को समझ गए हैं, इस स्थिति से अपने आप को बाहर निकालने पे ज़्यादा फोकस्ड है। तो मुझे ये जो एनर्जीज है ना, रीडिंग है, मुझे दो हिस्सों में डिवाइड होते हुए दिख रही है, जिसमें कुछ व्यूअर्स मेरे अभी भी उसी तरह से फूल बेवकूफ़ बने पड़े हैं और कुछ मेरे व्यूअर्स समझ गए हैं कि किस तरह से मुझे यहाँ पे फूल यानी कि बेवकूफ़ बनाया गया। तो वो चीज़ें यहाँ पर हैं। चलो मैं टैरो से आपको और चीज़ें देखकर सही तरीके से चीज़ें बताती हूँ कि इनका नज़रिया, इनकी सोच आपको लेकर अब डीप इनसाइड क्या बनी हुई है, किस तरह के इंसान के तौर पर ये देख रहे हैं। और मैं दोनों सर्कमस्टेंसेस को ध्यान में रखकर आपको रीडिंग बताऊंगी, तो अंत तक देखिएगा। हो सकता है रीडिंग लंबी हो जाए या थोड़ा सा आपको कॉन्सेंट्रेट यहाँ पे ज़्यादा लगाना पड़े। गाइड कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, मुझे गाइड कीजिए और बताइए नाइट को लेकर मेरे व्यूअर्स के पर्सन की सोच, इनकी फीलिंग्स, इनका परसेप्शंस व्यूअर्स को लेकर अब करंट में क्या बना हुआ है। स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए। डीप इनसाइड इस चीज़ को लेकर व्यूअर्स के पर्सन की सोच, फीलिंग क्या है, गाइड कीजिए डिवाइन।
Three of wands and bottom की एनर्जी है एम्परर। देखो, मुझे बहुत ज़्यादा ये चांसेस बनते हुए दिख रहे हैं। एक पॉइंट ऐसा भी आपने देखा होगा जिस पॉइंट में इस इंसान ने आप पर पूरी तरह से कंट्रोल कर लिया था, या जिस पॉइंट पर आकर ये पर्सन आप पर पूरी तरह से रूलिंग कर रहे थे, अपनी बात आपसे मनवा रहे थे, वो भी डंडे के जोर पर। वो आपका हक है, वो हक की आप बात ही नहीं कर पा रहे थे। आपको पता था कि मेरा राइट है और ये जो भी मैं डिमांड कर रही हूँ या कर रहा हूँ वो मैं किसी अ, एक सिचुएशन से बाहर जाकर नहीं कर रहा हूँ या नहीं कर रही हूँ। लेकिन इनका कंट्रोल आपके ऊपर उस लेवल पर चढ़ गया था कि आप अपने हक तक की बात यहाँ पर नहीं कर पा रहे थे। तो वो एनर्जी यहाँ पर है व्यूअर्स, ठीक है। यहाँ पे अगर राशियों की बात करी जाए तो एरीज, लियो एंड सैजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि मुझे काफी स्ट्रांग में दिख रहा है। डीप इनसाइड कहीं ना कहीं इस इंसान को, जिनके पर्सन अभी भी वेट कर रहे हैं, जो व्यूअर्स मेरे अभी भी वेट कर रहे हैं, नीडी हो रहे हैं, तो डीप इनसाइड इस इंसान को पता है, समझ आ रहा है कि अभी भी आपकी जिंदगी के जो भी फैसले हैं, उनकी जो भी कमांड है, जो भी लीड है, वो इनके हाथों में है। विद this the emperor, अभी भी ये आप पर उस लेवल पर रूलिंग करते हैं, उस तरह से आपकी जिंदगी के, आपकी लाइफ के फैसला लेने का हक ये रखते हैं। और ये चीजें इन्हें ऐसे पता है जैसे आप इनका इंतजार कर रहे हो। अगर आप कहीं ना कहीं अभी इनसे बात करने की कोशिश कर रहे हो, अपनी लॉयल्टी को बार-बार आप टेस्ट करवा रहे हो, यानी कि बार-बार अगर आप अपने आप को उस अग्नि परीक्षा में लेकर जा रहे हो, तो इस इंसान को ये आइडिया है व्यूअर्स कि आपकी जिंदगी के जो भी फैसले होंगे उसको लेने का हक अभी भी आपने इन्हें दे रखा है, जबकि ऐसा नहीं है। और जिन व्यूअर्स ने मेरे यहाँ पर कहीं ना कहीं बजाय बार-बार वो कैरेक्टर सर्टिफिकेट देने के, अग्नि परीक्षा देने के, इस फैसले को अपने हाथों में ले लिया, वहां पर इस इंसान के आपने अल्टीमेटली इस सो कॉल्ड घमंड को, इनकी ये जो हमेशा अथॉरिटिव पर्सन बने रहने की आदत है, कंट्रोल करने की जो आदत है, आपने उस पर चोट मारी है, जिसके चलते ये पर्सन बजाय व्यूअर्स आपको लेकर एक ऐसा परसेप्शन रखने के कि भाई आपकी तरफ बढ़े, आप इनकी तरफ बढ़ो, ये आपको यहाँ पर घमंडी मान रहे हैं, या ये यहाँ पर आपके सामने अपने आप को हारते हुए पा रहे हैं कि आपसे जीत नहीं पाएंगे, तो इस सिचुएशन में अभी इनका लड़ना भिड़ना उचित नहीं रहेगा, जिसके चलते ये चुप ज्यादा बैठे हैं, ठीक है। यानी कि यहाँ पर आप इस इंसान को शेर या शेरनी की तरह दहाड़ते हुए फील हो रहे हो कि अगर ये आपकी तरफ बढ़ते हैं और ये आपसे बात करते हैं कि आपकी जिंदगी के फैसले लेने का राइट इन्हें है, तो आप वहां पर शेर या शेरनी की तरह दहाड़ सकते हो, जिसका डाउट इन्हें है। और इसी रीजन के चलते इस इंसान ने आपके लिए जो भी इनके दिल में फीलिंग्स हैं, जो भी सोच है, उसे अपने अंदर ही कैद करके रख रखा है। तो दो सिचुएशन में, दो सर्कमस्टेंस में दी हुई है रीडिंग। दोनों ही सूरतों में इस पर्सन जो है वो अपने आप को शांत ज़्यादा रख रहे हैं, तो वो मुझे स्थिति दिख रही है। देखो कोई शुगर कोटिंग नहीं है, जो कार्ड्स यहाँ पर आ रहे हैं वो आपको बताया जा रहा है। ज़रूरी नहीं है रीडिंग भी आपकी हो, ये चीज़ें आपको समझनी है खुद से कि आप किस सिनेरियो से होकर गुजरे हो, क्या-क्या आप पर बीती है और क्या-क्या आप पर बीत रही है और उन उन सभी चीज़ों में इनका क्या रिस्पॉन्स है। उन सभी चीज़ों से आपको आइडिया होगा कि ये रीडिंग मेरी है या मेरी नहीं है, ठीक है? जो आ रहा है मेरा आपको वो बताना ज़रूरी है। तो वही इनकी सोच आपको लेकर यहाँ पर बन रही है या वो उस तरह के इंसान आप इनको लेकर बने हुए हो। फूल को लेकर बताइए डिवाइन मेरे व्यूअर्स के पर्सन की नज़रों में व्यूअर्स किस तरह के इंसान बने हुए हैं, किस तरह की फीलिंग इनकी डीप इनसाइड व्यूअर्स को लेकर बनी हुई है। स्पिरिट गाइड गाइड कीजिए। लवर्स एंड सन, ओके। तो देखिएगा यहाँ पे है आपका जेमिनाई और ये है आपका लियो। पॉसिबिलिटीज है आप इस तरह से कपल हो व्यूअर्स। देखो इन्हें पता है कि आप कितने प्यार में इनके पड़ गए हो, कितने करीब आप इनके आ गए हो, या इनमें आपने कितना कंफर्ट जोन देख लिया है, या आप इस रिश्ते को क्या-क्या मान चुके हो, क्या-क्या परिभाषा इस रिश्ते को दे चुके हो। हो सकता है ये सभी चीज़ें आपने इनसे भी बोली हो कि इनमें आपको ट्विन फ्लेम, सोलमेट इस तरह से दिखता है। इन सभी चीज़ों को लेकर ये पर्सन कहीं ना कहीं व्यूअर्स इतना तो समझ पा रहे हैं, समझ पाए हैं कि आपको अपनी खुशियाँ इनसे अलग नहीं दिख पाई। हो सकता है मेरे कुछ व्यूअर्स ने ये तक बोला हो अपनी भावनाओं में, अपने प्यार में बहकर कि आप इनके बिना खुश नहीं रह पाओगे, आपको इनके बिना किसी और में खुशी नहीं दिखती है। तो वही सभी चीज़ें अगेन इस इंसान की नज़रों में, सोच में, परसेप्शन में आपको एक तरह से हल्का हल्के में लेने वाली स्थान पर पहुंचा गई हैं। जिन मेरे व्यूअर्स ने इनसे ये बातें कही हैं और उसके चलते आप बार-बार यहाँ पर इनकी तरफ पहुँचने की कोशिश कर रहे हो, वो सभी चीज़ें इनके कॉन्फिडेंस को, इनकी स्ट्रेंथ को और बिल्ड कर रहा है, क्योंकि इन्हें पता है ना आप यहाँ पे अवेलेबल हो। आपको ये एज अ डिफ़ॉल्ट लेना शुरू कर दिए हैं, आपको हल्के में लेना इन्होंने शुरू कर दिया है, क्योंकि पता है कि जब ज़रूरत इन्हें पड़ेगी और ये लौट कर आएंगे तो डेफिनेटली आप मिलोगे और ये आपको कोई भी एक्सक्यूज़ देंगे, कोई भी बहाना बताएंगे, आप डेफिनेटली यहाँ पर इनके लिए अवेलेबल हो। तो ये उन लोगों की बात बोली मैंने जो लोग बार-बार यहाँ पर उंगली कर रहे हैं, बार-बार इन तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप ये समझ लीजिएगा आपको लेकर इस इंसान की सोच क्या बन गई है, हल्के में लेना शुरू कर दिया है, एज अ डिफॉल्ट लेना शुरू कर दिया है। और जिन लोगों के केस में आपने ना अब यहाँ पर इस इंसान को ये जाहिर करवा दिया कि भाई पागल नहीं हूँ, दिमाग है मेरे अंदर, मेरी भी अपनी अकल है, मेरी भी अपनी जिंदगी है और मेरे को अब किसी तरह का डर नहीं है, आपने ये चीजें दिखा दी हैं, तो उन लोगों के केस में आपके पार्टनर को समझ में आ गया है कि आप कहीं ना कहीं उस भ्रम से बाहर निकल गए हो जो भ्रम आपने खुद से पाल लिया था।
आप कहीं न कहीं अपनी ज़िंदगी में अपनी पॉज़िटिविटी, अपनी खुशियाँ, अपनी लाइफ़ के सक्सेस किसी और चीज़ में देख रहे हो या एक फंडा आप अपनी ज़िंदगी का, कॉन्सेप्ट आप अपनी ज़िंदगी का लेकर चल रहे हो, ऑल इज़ वेल। जो हुआ अच्छा हुआ, जो होगा अच्छा ही होगा। तो उन लोगों के केस में आपके पर्सन यहाँ पर व्यूअर्स कहीं न कहीं अपने खुद के लिए हुए रिस्क को लेकर घबरा रहे हैं। ठीक है? क्योंकि देखो कहीं न कहीं इन्होंने जिस वक़्त में आपके साथ ये थे, उस वक़्त में आप एक अलग इंसान थे, अलग सोच थी, अलग तरह से इन्होंने आपको देखा। लेकिन अब कहीं न कहीं इस शुरुआत के बाद एकदम से आप में चेंजेस भी तो इस इंसान को दिख रहे हैं। तो उन लोगों के केस में आपके पर्सन को यहाँ पर अपने ही अ, लिए हुए फैसले को लेकर ना अब परेशान हो रहे हैं, अपसेट हो रहे हैं, तो वो मुझे इनका परसेप्शन, इनकी डीप फीलिंग्स दिख रही है। बैगर को लेकर डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए करंट डीप फीलिंग्स व्यूअर्स के पर्सन की क्या बनी हुई है। व्यूअर्स के पर्सन व्यूअर्स को लेकर डीप इनसाइड क्या फील कर रहे हैं, किस तरह के इंसान के तौर पर देख रहे हैं, डिवाइन गाइड कीजिए। Nine of cups and six of swords. तो यहाँ पे आपका व्यूअर्स वाटर एलिमेंट है और ये आपका एयर एलिमेंट है, यानी कि यहाँ पे आपका कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि and Gemini, Libra and Aquarius, Mithun, Tula and Kumbh राशि। देखो जिन लोगों के केस में फिर से बोलूंगी कि आप अभी भी पहुंचने की कोशिश कर रहे हो, चाहे दोस्तों यारों के थ्रू या आप इन्हें सोशल मीडिया पर बार-बार चेक कर रहे हो ना, तो इस इंसान को ये चीज़ें पता है कि अभी भी आपकी नज़रों में, आपकी सोच में, आपकी फीलिंग्स में आपकी ये विश है। आप उस विश को पूरा करना चाहते हो। आप इस विश के बिना अपने आप को संतुष्ट नहीं कर पाओगे, इमोशनली वे में आप स्टेबल नहीं हो पाओगे। इन्हें ये चीज़ें पता है और उसी रीज़न के चलते इन्हें ये भी पता है कि आप इन पर किस लेवल पर, स्पेशली इमोशनली वाइज, किस लेवल पर आप इन पर डिपेंड हो चुके हो और आपकी डिपेंडेंसी का ये इस्तेमाल किस तरह से कर सकते हैं। जब इन्हें अपनी ज़िंदगी में बदलाव चाहिए होंगे, जब इन्हें अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना होगा, तो ये आपकी तरफ बढ़कर आपके साथ आगे चल सकते हैं। इसी रीज़न के चलते यहाँ पर इस इंसान के दिल में, मन में कोई तूफान चल ही नहीं रहा, जो तूफान इन्होंने आपके मन में छोड़ रखा है। देखो, ये बात मैं आपको बहुत बार समझा चुकी हूँ कि छोड़ने वाले को इतनी तकलीफ नहीं होती, जिसे छोड़ा जाता है उसे तकलीफ होती है। और आपके केस में वही है कि आपको छोड़ा गया है या आप छूटे हो, इसी रीज़न के चलते इन्हें पता है कि आपकी नज़रों में, आपके परसेप्शन में ये आपकी वो विश है जिसे आप पूरा करना चाहते हो बाय हुक बाय क्रुक, चाहे फिर उसके लिए आपको किसी भी तरह के एफर्ट्स डालने पड़ते हैं, लेकिन जब वक्त आएगा तब ये वो एफर्ट्स आपसे डलवाएँगे, ठीक है, यानी कि अपनी बात आपसे मनवाएँगे। लेकिन जिन लोगों के केस में आपने ये बैगर बनना स्टॉप कर दिया, आपने यहाँ पर अल्टीमेटली इनका सामना करना शुरू कर दिया या आपने यहाँ पर चुप्पी बाँध ली है, तो उन लोगों के केस में इस इंसान को समझ में आ रहा है कि अब आपकी डिक्शनरी में, आपकी डेफिनेशन में ये पर्सन आपकी विश नहीं बचे हैं, बल्कि आपकी विश है अपने आप से अपने आप को संतुष्ट करना, सुकून देना। जो सुकून आप समय-समय पर इनमें ढूंढ रहे थे, ढूंढना चाह रहे थे, अब आप वो सुकून अपने आप में रहकर अपने आप में ढूंढ रहे हो, बजाय किसी इंसान के सामने भीख मांगने के, वो भी रिश्ते की, वो भी इमोशंस की, वो भी प्यार की, ठीक है। सो यहाँ पर आपके पर्सन उन उस केस में अपने आप को वो बैगर बनते हुए देख रहे हैं कि वो वक्त इनसे दूर नहीं है, जिस वक्त में कहीं ऐसा ना हो जाए कि इन्हें आपसे भीख मांगनी पड़े उस प्यार की, उस सुकून की जो इन्हें अपनी जिंदगी में मौजूद होता हुआ दिख सकता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर वही है, जो लड़ेगा सामने वाला उससे डरेगा। तो आप जब तक नहीं लड़ोगे क्यों डरेगा भाई आपसे कोई? आप जब यहाँ पे स्ट्रांग बनोगे तभी तो सामने वाला आपसे डरेगा। तो वही चीजें आपके केस में हो रही है कि दो सिनेरियो इसीलिए बन रहे हैं। इन्हें पता है आप इन्हें पीछे छोड़कर जाने के लिए तैयार हो चुके हो, अपने आप को कन्विंस कर चुके हो आप भली भांति, क्योंकि आपकी डिक्शनरी में कहीं ना कहीं अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही बन गए हैं। ऐसी इनकी सोच या वो इनका परसेप्शन है आपको लेकर। थीफ को लेकर डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए व्यूअर्स के पर्सन की डीप फीलिंग्स या उनका नजरिया अब क्या बना हुआ है। व्यूअर्स को लेकर स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए spirit guide. Seven of cups and आपका है नाइन ऑफ वैंड्स। यहाँ पे आपका स्कॉर्पियो और सैजिटेरियस मुझे काफी स्ट्रॉन्ग में दिख रहा है। हो सकता है इस तरह से व्यूअर्स आप लोग कपल हो। देखिएगा अगेन वही पहली चीज कहना चाहूंगी कि जो लोग अभी तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, नीडी हो रहे हैं, अपने इमोशंस में डूब रहे हैं, डुबकी मार रहे हैं, कहीं ना कहीं इस इंसान को ये चीजें समझ में आ रही है कि इन्होंने आपकी आंखों के आगे भ्रम की वो चादर, वो झिल्ली डाल रखी है, या जो झ-, झिल्ली, जो चादर ये आपकी आंखों के आगे डाल कर आई है ना, वो अभी भी उठी नहीं है, अभी भी वो फटी नहीं है। अभी भी आप उस इल्यूज़न में, उस भ्रम में यहाँ पर हो और जिस रीज़न के चलते आप उस मौके की तलाश में हो, जिस मौके के वे में ये पर्सन आपकी तरफ आते हैं, आपके आगे जो भी इन्होंने ब्लॉकेजेस क्रिएट कर रखे हैं या ब्लॉकेजेस के नाम पर जो भी इन्होंने दूरियाँ बना रखी हैं, वो तोड़कर ये आपकी तरफ आएंगे। तो उन्हें ये लग रहा है कि अभी भी वो झिल्ली जो है वो बरकरार है। आप अभी भी उस इल्यूज़न में, उस भ्रम में, उस ख्वाबों की दुनिया में जी रहे हो जो इन्होंने आपको दिखाए थे। फिर चाहे इनका रिस्पॉन्स, इनका बिहेवियर आपको लेकर कुछ भी बना हुआ हो या इन्होंने जो भी एक्सक्यूज़ मार कर यहाँ पर चुपचाप दबे पाँव आपकी ज़िंदगी से जाना उस वक्त में स्वीकारा हो। और जिन लोगों के केस में यहाँ पर अल्टीमेटली आप नहीं इन तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हो ना अपने इमोशंस इन तक एक्सप्रेस कर रहे हो, तो उन्हें पता चल रहा है कि भाई वो झिल्ली यहाँ पे उतर गई है और उसी झिल्ली के चलते यहाँ पर आप वही ब्लॉकेजेस को अपना एक हथियार बनाकर इस्तेमाल कर रहे हो या कर सकते हो, ठीक है। यानी कि उन्हीं बातों के जूते आप इन पर मार सकते हो, ऐसी फीलिंग इस इंसान को यहाँ पर आ रही है, जिसके चलते एक चोरों की तरह ये पर्सन अपनी ज़िंदगी को स्पेंड कर रहे हैं। जैसे चोर सिर्फ रातों को निकलते हैं, दिन भर वो सोते हैं या अपने आप को छुपाते फिरते हैं या बहुत दिखावटी लाइफ वो ज़िंदगी जीते हैं, ठीक है। सो वैसी परसेप्शन इनका बना हुआ है, वो सोच इनकी डीप इनसाइड आपको लेकर बनी हुई है। एकदम डिफरेंट काइंड की आज की रीडिंग आई है। मीडिएटर को लेकर स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए। Ace of wands and devil, Capricorn मुझे काफी स्ट्रॉन्ग में दिख रहा है। देखो व्यूअर्स, आपके पार्टनर हो सकता है आपकी तरफ बीच-बीच में किसी को भेज रहे हैं एज अ मीडिएटर, ठीक है। और जिसके चलते दोनों ही कंडीशन में यहाँ पर आपका जो पैशन है, आपका जो जुनून है, आपकी जो आदत इनको लेकर है, वो यहाँ पर बरकरार रहे, वो यहाँ पर टूटे ना, ठीक है। तो आपके पर्सन की तरफ से अगर इन एंड आउट हो रहा है, जो पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसके पीछे का कारण ये है कि चेक करा जा रहा है बीच-बीच में आपको। और जिन लोगों के केस में आप तो नहीं जा रहे हो, लेकिन स्टिल ये ही खुद ही अपना इन आउ-, इन एंड आउट कर रहे हैं, इनकी तरफ से कोई मैसेज आपको मिल रहे हैं, तो वो भी अल्टीमेटली इस चीज़ को यहाँ पर टेस्ट करने के लिए लिया जा रहा है कि अब आपके दिल में इनको लेकर क्या है, गुस्सा है, नाराज़गी है, इनके डार्क साइड को आप समझ गए हो, इन पर जो भी डिपेंडेंसी थी वो किस लेवल पर है, पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है या नहीं। तो यहाँ पर कोई तो मीडिएटर है जो आपके बारे में इन्हें ये जानकारी दे रहा है, जिस बेस पर इनकी एनर्जीज यहाँ पर इस तरह से है या इनका नज़रिया आपको लेकर ये बन रहा है। क्योंकि ये चीज़ें हवा-हवा में तो नहीं हो रही ना, किसी तरह से तो पता चल रही है, कोई तो मीडिएटर है यहाँ पे जो इन तक आपके बारे में ये जानकारी दे रहा है और उसी हिसाब से यहाँ पर चीज़ें हो रही हैं। या उसी हिसाब से इन्हें समझ में आ रहा है कि इनका कितना कंट्रोल आपके ऊपर अभी भी है और कितना इनका कंट्रोल आपके ऊपर से ख़त्म हो चुका है। तो वो चीज़ें या वो परसेप्शन, वो फीलिंग इनकी यहाँ पर व्यूअर्स बन रही है। देखती हुई इस एनर्जी के साथ ये पर्सन कहने की क्या इच्छा रख रहे हैं आपसे। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए। इन सभी चीज़ों के चलते व्यूअर्स के पर्सन व्यूअर्स से कहने की क्या इच्छा रख रहे हैं। व्यूअर्स के पर्सन के मैसेजेस दीजिए और बताइए। स्पिरिट गाइड प्लीज़, डिवाइन मुझे गाइड कीजिए। आई एन वी यू, तो ये पर्सन आपसे ही कहना चाह रहे हैं, स्पेशली उन लोगों के केस में जो लोग यहाँ पर ना अब किसी भी तरह से इनकी डिक्शनरी में हल्के में नहीं रहना चाहते, तो उनके केस में ये कहना चाह रहे हैं, ये आपसे ईर्ष्या कर रहे हैं, जेलेसी फील कर रहे हैं। I wish you would talk to me, कहना चाह रहे हैं कि आशा करते हैं कि आप इनसे बात करो आगे से चलकर, अपनी डिपेंडेंसी या अपना सीधापन आप फिर से यहाँ पर इनके सामने लेकर आओ। Your beautiful face is always on my mind, I am obsessed with your picture. लेकिन उसके अलग एक और चीज़ यहाँ पर ये कहना चाह रहे हैं कि आपका जो चेहरा, मासूम चेहरा, आपकी जो इनोसेंसी जो शुरुआती तौर में इन्होंने देखी, उसको लेकर ये पर्सन आपसे ये कहना चाह रहे हैं कि आपका जो चेहरा है वो अभी भी इनके दिमाग में चल रहा है, जिसको लेकर ये पर्सन आपको लेकर अभी भी बहुत ज़्यादा ऑब्सेस हैं। I gossip about you behind your back, ये साफ-साफ चीज़ें क्लियर कर रहा है। कोई तो है जो आपके बारे में इस इंसान तक इंफॉर्मेशन भेज रहा है, या कोई तो है जिसके चलते इनका नज़रिया आपको लेकर ये सब बन रहा है, जिसकी बात मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। I want to take revenge, तो यहाँ पर आपसे कहना चाह रहे हैं स्पेशली उन लोगों के केस में जो लोग यहाँ पर शेर की तरह दहाड़ भी रहे हैं, शेरनी की तरह लड़ भी रहे हैं, तो उन लोगों के केस में कहना चाह रहे हैं बदला लेंगे, ठीक है, क्योंकि आपने कहीं ना कहीं वो उस तरह से अपने आप को हल्के में नहीं रखना चाहा ना, जिस तरह से ये चाहते थे, तो वो चीज़ें हैं। चलिए मैं अल्टीमेटली आपके लिए यहाँ पे गाइडेंस के कार्ड्स देखना चाहूँगी व्यूअर्स, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए आज के इस रीडिंग में गाइडेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, वो चीज़ें देख लेते हैं। गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए और बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए गाइडेंस के कार्ड्स और दीजिए और बताइए डिवाइन व्यूअर्स को अब इस सिचुएशन को कैसे डील करना चाहिए, क्या करना चाहिए अब इस सिचुएशन में। स्पिरिट गाइड, डिवाइन गाइड कीजिए। Intensity, the fool, control, No thinkingness and compromise. देखो व्यूअर्स, आपसे यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि अब वक्त यहाँ पर आ गया है किसी भी तरह से अपने आप को वेटिंग मोड में ना डालने का। यहाँ पे जो भी एक्शन लेना है बहुत इंटेंसिटी से आपको लेना है। आपको सबसे पहले इस चीज़ को समझना है, अपने आप को समझाना है। जिस तरह से ये पर्सन आपके साथ बीते दिनों में बर्ताव कर रहे थे या जिस तरह से आप ही आप इस रिश्ते में कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे थे, क्या आप वो कॉम्प्रोमाइज़ कर पाओगे? और आप ये कॉम्प्रोमाइज़ अगर कर पाते हो तो मैक्सिमम आप कितने वक्त तक ये चीज़ें कर पाओगे? सबसे पहले अपने आप को ये चीज़ें आपको समझानी है। इस चीज़ पर आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि लाइट नहीं डालनी, क्योंकि आपके साथ हो रहा है, आप बजाय यहाँ पर इस चीज़ के, इस विषय के बारे में सोचने के सब कुछ सोच रहे हो। तो आपको ये बोला जा रहा है, सबसे पहले ये आपको समझना है कि आप समझौता करने के लिए तैयार हो, क्योंकि देखो रिश्ता तो समझौता माँगता है, इनके साथ नहीं हर रिश्ते में समझौता करना पड़ता है, लेकिन आप किस लेवल पर समझौता करने के लिए तैयार हो, क्योंकि आपके केस में जो पर्सन है वो आपसे जो समझौता करवा रहे हैं ना, वो समझौता नहीं है, वो है कंट्रोल, वो है डोमिनेट करना, वो है हावी होना। तो क्या आप इस लेवल पर कंट्रोल रह सकते हो और कितने समय तक रह सकते हो? इस चीज़ पर लाइट डालकर, इस चीज़ पर विचार करके आपको तुरंत से फैसला लेना है और उसी हिसाब से आपको अपनी ज़िंदगी में कदम उठाना होगा, चाहे वो कदम इनकी तरफ उठाने को लेकर हो या इनसे दूर हो। लेकिन अब इस तरह से अपने समय की बर्बादी आपको नहीं करनी है, ये आपसे बोला जा रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ के लिए आप 5 से लेकर 6 हफ्ता ले लो या ज़्यादा से ज़्यादा 5 से लेकर 6 महीना ले लो, लेकिन उससे ज़्यादा अब आप यहाँ पे अपना वक्त बर्बाद नहीं करो, ये आपसे इस रीडिंग में एज अ गाइडेंस बोला जा रहा है। ठीक है व्यूअर्स, तो काफ़ी अच्छी गाइडेंस रही। आई होप आप समझ पाए हो कि ऐसी गाइडेंस आपके लिए क्यों आई है और आपको इस गाइडेंस के बेस पर अब क्या करना है। अगर आप समझ पाए, कनेक्ट कर पाए, लेकिन स्टिल अभी तक लाइक, क्लेम एंड ग्रेटिट्यूड नहीं कर पाए, तो आप कर दीजिएगा व्यूअर्स, ताकि मैं जब भी आपके लिए नई रीडिंग लेकर आऊँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर से पहुँच सके। आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ आप सभी लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में। Okay, bye bye.